पीगमी जन्जाती के बारे में बात कर चुके हैं, पूरा क्वेशन उसके उपर हो चुका, दूसरा क्वेशन है पिगमी जन्जाती पे, पिगमी जनजाती के में भी हम सब बात कर चुके उनके निवास्थान के बारे में उनके आखेट के बारे में उनकी अर्थ वेवस्ता के बारे में कैसे भोजन करते हैं कैसे घरों में निवास करते हैं कैसे क्या क्या चीज पकड़ते हैं तो ये सारी चीजों को विवरण हम लोग ने विश्तार पूर्वक कर लिया है उमीद है आप लोग ने नोट्स बना लियों होंगे और कुछ अकर संशे है तो मुझे आप मेसेज के कमेंट बॉक्स में आप मेसेज करके आप पूछ सकते हैं कुछ अकर आपको संशे है अगर इ पहले आपको हम बता चुके है क्यव संशुल मि जंजाती के लोग जीरो वेटर यारी विश्वत रेखा पे निवास करते हैं ठीक है बार उस्सें 30 अउत्तर और 30 दिबहां दक्ष्ण तो पर 20 Suite वी टासंगिया और यह 30 डिफ्ड़ी दक्षण हो हो गया ठीक है इसके बीच में निवास करते हैं यहां पर तापमानिक बहुत तेज होता है तापमानिक को सूरी सूरी हो गया ठीक है सूरी का तापमान सीधी किड़ने यहां पर पढ़ती है यहां पर तापमान बहुत अधिक होता है तो वर्शा भी बहुत होती है और यहां पर आधिरता भी बहुत है जब वर्षा रोज और नहोगी तापमाण भी बहुत अदेख है तो आदरता भी निश्चित होगी ठीक है ना जब आदरता और तापमान दोनों चीज बहुत है तो क्या होता यहाँ पे घने आपको जंगल मिलेंगे घने जंगल इतने बड़े बड़े पेड़ मिलेंगे वनस्पति इतनी घनी मिलेगी पेड़ भी यहाँ 50 फुट की हाइड पे ठक मिलेंगे क्यों एक दूसरे से कॉमपटिशन होता है पेड़ों को वनस्पति को क्या चीज चाहिए दो चीज जरूरी है वो एक तो हो गई धुप और एक हो गई पानी बारिश का यह दोनों चीज मात्रा विश्वत रेखा पे मिल जाती है जब दोनों चीज विश्वत रेखा पर हो जाती है मतलब नीचली सता पे भी बहुत पेड़़ पॉदे उगयाते हैं आपने देखा आज कल बारिश के दिनों में हमारे जब बारिश दिनों पर पेड़़ कितने हो आज लेखो नीचे जमीन में मस होना क्यों कोगी साथ बीच्छू हो जाते हैं कि इसी वजह से जब भारिष की डिनों में क्या होता है तरे तरे की जीव जन्तु निकल आते हैं पीर पौदे हो गयाते हैं तो यही बात यहां पे तो बारोमासी तापमान अधिक रहता है पूरे वर्ष भर तापमान अधिक रहता है तापमान अधिक होता है वर्षा भी अधिक होती है आधता भी बहुत होती है ठीक है तो इस कारण इन लोगों को वस्तर की बहुत कम आउशकता होती आपने देखा है कि साउथ हमारे साउथ इंडिया हम थ दक्षण भारत का आप देखें वस्त्र क्या पहनते कैसे पहनते हैं पहली बात तो उनकी रंग रूप पर देखें दक्षण भारत के लोग काले रंग के थोड़ा उनका रंग दबा होता है और उत्तर भारत के लोगों का रंग थोड़ा साफ होता है यह क्यों है क्यों को कि भ और ग्रीद 4 मिनिट पे है तो यह विश्वत रेखा के पास हो गया तो यहां पे लोग क्या हुआ छोड़े साबले रंग के होते हैं और अगर उत्तर भारत के देखे तो उनका रंग गोरा होता है क्यों कोकी सूरी की कड़ने यहां पे तीरची पढ़ती है यहां पे थोड़ी सीधी पड़ती इसलिए यहां के लोग थोड़े सावले रंग के होते हैं अब हम यहां पर आफ्रिका में बात करें यह जो पिग्मी जन जाती के लोग हैं यह विश्वत रेखा पे रहते हैं विश्वत रेखा के आसपास 30 जिग्री उत्तर 30 जिग्री दक्षन में तो इनका र कैसे होते हैं थोड़े काले होते हैं काले भी होते मजबूत होते हैं दात मजबूत होते हैं सफेद दात मजबूत होते हैं तो यह सब पिग्मी जन जाती के वो हैं इसी वज़े से यह इतनी तापमान है यहां पर वर्षा होती है यह उपर के हिस्से में यह कपड़े नहीं पेहनते हैं अ छ्फण नंगे रहते हैं ये ये अपने गुपतांगों को ढईखने के लिए पुरँषा पत्तों के ढख Furthermore और पत्तों को किसे बानते हैं पेड़ों की च्छाल से बानते हैं च्छाल समझते हैं पेड़ों का जो ऊपर का तना होता है उसको निकाल के उसकी डोरी बनाके उस पत्तों को बान लेते हैं अपने गुप्त अंगों को इस स्री और पुरुष अपने ढगते हैं ठीक है ये लोग तार के पत्तों का तार के पत्ते बहुत चोड़े चोड़े होते हैं तो तार के पत्तों और उसे भी अपने शरीरों को ढख लेते हैं और बाकी के ये अपने उपर के तरफ ये नंगे रहते हैं ठीक है अब हम लोग बात करते हैं आधुनिक समाज से संपर क्यों को कि की यह लोग विश्वत रेखा के आसपास वाले रहते हैं तो यह लोग क्या है बड़े अपने अंदर ही समाए हुए रहते हैं किसी से बाहर के लोगों से मेल मिला आप नहीं है शंकालू प्रवती के लोग हैं ये लोग और केवल बंटू जाती से ही अपना संपर्क बनाके रखते हैं वो भी इनको कुस वस्तू रखनी का वैपार करना होता है तो एक स्थान पर जाके उस वस्तू को रख देते हैं और वो बंटू जाती के लोग ले जाते हैं इस रहे नहीत करी दरते हैं तो एक आधुनिक समाच से दूर रहते हैं इस तरह से मैंने आपको पूरा का पूरा पिग्मी जन जाती के बारें बात कर लिया, अब हम लोग दूसरे जाती के बारें बात करेंगे, मुझे उम्मीध है आप लोग को पूरा चैप्टर समझ में आया होगा और आपने नोट्स बना लिए हो मैं साइड हो जाती हूँ आप स्क्रिंशॉट ले ले